Hello friends, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज हम बनाएंगे एक और tasty, yummy and delicious baby corn chilli या क्रिस्पी बेबी कॉर्न चिल्ली, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और यम्मी है। तो इसके लिए मैंने लिया है बेबी कॉर्न। ये इस तरीके के स्मॉल मैंने बेबी कॉर्न लिए हैं। आपको जो भी बेबी कॉर्न मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं आप वो ले लेना। उसके अलावा कुछ वेजिटेबल्स है, शिमला मिर्च, गाजर और प्याज है, लहसुन की कलियाँ है और हरी मिर्च। वेजिटेबल्स आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग दूसरे भी ऐड कर सकते हैं। ये है कॉर्नफ्लोर, मैदा और ये है काली मिर्च पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर और अदरक लहसुन का पेस्ट है, नमक है और तेल फ्राई करने के लिए। उसके अलावा ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, कलर के लिए मैं यूज़ करूँगी। और सॉसेस में tomato sauce, Schezwan sauce, chilli sauce, मैं इसको स्पाइसी करने के लिए शेजवान सॉस भी यूज़ कर रही हूँ, आप चाहो तो स्किप कर सकते हैं। सोया सॉस है और थोड़ा सा हम लोग ब्लैक पेपर पाउडर इसमें भी यूज़ करेंगे सॉस में। और ये है नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट, थोड़ा सा हम लोग शक्कर भी ऐड करेंगे लास्ट में, और एप्पल साइडर विनेगर। तो सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ 2 टीस्पून कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर और मैदा मैं बहुत कम यूज़ कर रही हूँ। उसके अलावा 2 टीस्पून मैदा, मैदा की जगह आप चावल का आटा भी यूज़ कर सकते हैं। और ये है अदरक और लहसुन का पेस्ट हाफ टी स्पून और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर। हम लोग आगे भी यूज़ करेंगे इसलिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डाला है। उसके अलावा नमक हाफ टी स्पून है और ये है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। कलर की जगह मैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर रही हूँ, आप चाहो तो थोड़ा सा यहाँ पे रेड फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसको थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका हमें एक थिक बैटर बनाना है। बैटर पतला नहीं होना चाहिए, गाढ़ा ही रहना है। अगर पतला रहेगा तो वो बेबी कॉर्न में अच्छे से कोट नहीं होगा। अब आप देख सकते हैं जैसे हम लोग का भजिए का पेस्ट होता है उस तरीके से मैंने इसे बना लिया है। बना के अब मैं इसमें डाल रही हूँ बेबी कॉर्न। बेबी कॉर्न को मैंने अच्छे से वॉश करके इस तरीके से छोटे टुकड़ों में कट कर लिया। आपको जिस साइज़ का रखना है उस साइज़ के अकॉर्डिंग आप कट कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे बेबी कॉर्न बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं, नाजुक है, मतलब बहुत ही फ्रेश है, तो मैंने इसे बॉईल नहीं किया। अगर आपके बेबी कॉर्न थोड़े से हार्ड है तो आप उसे 1-2 मिनट के लिए बॉईल करके यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने बेबी कॉर्न्स को अच्छे से मिक्स कर लिया बैटर में। अब मैं इनको रख रही हूँ साइड में। साइड में रख कर अभी मैंने रखा है एक पैन, इसमें मैं डाल रही हूँ ऑयल। ऑयल डालकर जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा इसमें हम डालेंगे बेबी कॉर्न्स। बेबी कॉर्न्स डालकर मीडियम हाई फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होते तक हमें फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद ये ऐसे ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब मैं इसको पलटते हुए क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होते तक मीडियम हाई फ्लेम पर फ्राई कर रही हूँ। एक बार में आप उतने बेबी कॉर्न डालना जितने आ सकते हैं। अब मैंने इसको अच्छे से पलटते हुए क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राई कर लिया है। अभी मैंने निकाल रही हूँ प्लेट में। प्लेट में निकाल कर इसी तरीके से हम लोग बाकी बचे सारे बेबी कॉर्न को भी फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद हम करते हैं आगे का प्रोसीजर। अभी पैन में जितना एक्स्ट्रा ऑयल था मैंने उसे निकाल लिया। निकाल कर 2 टीस्पून जितना ऑयल रहने दिया है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ लहसुन को बारीक काट कर और हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना। डालकर इसे मैं 1-2 सेकंड के लिए मिक्स कर रही हूँ। हमें बहुत ज़्यादा इसे भुनना नहीं है। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज। प्याज डालकर थोड़ा सा और मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें मैं डालूँगी बारीक कटा शिमला मिर्च और गाजर। वेजिटेबल में जैसे कि मैंने पहले भी बताया, आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी ऐड कर सकते हैं या स्किप कर सकते हैं। मेरे पास गाजर और शिमला मिर्च था इसलिए मैंने ये दो ही डाले हैं। आप इसमें कैबेज भी डाल सकते हैं, कॉलीफ्लावर भी डाल सकते हैं, जो आपके पास है वो डालकर अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। गैस का फ्लेम यहाँ पे हाई है। ये सारी चीज़ें हमें हाई फ्लेम पर ही करने हैं। हाई फ्लेम पे करने से ये बहुत अच्छा लगेगा। और अब मैंने इसमें डाला है सबसे पहले ये है शेजवान सॉस, ये है रेड चिली सॉस और टमाटो सॉस। सॉसेस मैंने 1-1 टीस्पून डाला है, आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद सोया सॉस, ये भी 1 टीस्पून है। डालकर हाई फ्लेम पे अच्छे से मैंने मिक्स किया है। मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ ब्लैक पेपर पाउडर, कुटी काली मिर्च, ये हाफ टी स्पून है। डालकर अब मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक मैं बहुत कम डाल रही हूँ क्योंकि सारे सॉसेस में भी नमक होता है। नमक डालकर अब मैं इसको एक बार और फाइनली अच्छे से मिक्स कर रही हूँ ताकि नमक, ब्लैक पेपर, सॉसेस सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद 1 टीस्पून कॉर्नफ्लोर में मैंने थोड़ा सा पानी मिक्स किया है, अराउंड 4 टीस्पून जितना। मिक्स करने के बाद उसको मैं इसमें डाल रही हूँ। डाल के अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इससे जो हमारा बेबी कॉर्न चिल्ली है वो थोड़ा सा थिक बनेगा और जो वेजिटेबल और सॉस का जो कोट है वो बेबी कॉर्न पे अच्छे से लगेगा। अब फ्राई किए हुए बेबी कॉर्न्स मैं इसमें डाल रही हूँ। डालकर हाई फ्लेम पे हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि सारे सॉसेस बेबी कॉर्न में अच्छे से लग नहीं जाते हैं। अब मैं हाई फ्लेम पे इसको मिक्स की। उसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एप्पल साइडर विनेगर। ये 1 टीस्पून है। आपके पास जो भी विनेगर है आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप आधा नींबू भी इसमें निचोड़ सकते हैं। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद अभी थोड़ा सा मैं शक्कर डाल रही हूँ। शक्कर कम्प्लीटली ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो आप डालिए, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। शक्कर डालने से इसमें एक स्वीटनेस आएगा। अब मैं इसको एक बार और अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद अभी मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी। आप देख सकते हैं सारे सॉसेस बेबी कॉर्न में बहुत अच्छे से लग गए हैं। अभी मैं इसे निकाल रही हूँ सर्विंग प्लेट में।
इसे आप ऐसे भी खा सकते हो, फ्राइड राइस के साथ भी खा सकते हो, सभी के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत बढ़िया लगता है। अब ऊपर से मैं डाल रही हूँ बारीक कटा हरा धनिया, आप चाहो तो स्प्रिंग ऑनियन भी डाल सकते हैं। अब आप भी ये tasty yummy crispy crunchy baby corn chilli ज़रूर बनाइए। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.